जय हिंद and welcome to study battle. हम लोग देख रहे हैं आज का जो सेशन देखेंगे विभिन्न राज्य सरकार की प्रमुख योजनाएं, जो कि बहुत ही इंपॉर्टेंट है, आने वाले एग्जाम में बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है। इसको देखते हैं, स्टेट वाइज देखेंगे, हर स्टेट की एक एक दो दो योजनाएं रहेगी जो कि बहुत इंपॉर्टेंट है। तो टोटल योजनाओं को हम लोग कवर करेंगे। इसमें है सबसे पहला जो है त्रिपुरा की योजनाओं को देखते हैं, त्रिपुरा स्टेट की योजनाओं को देखते हैं। इसका पहला योजना है मुख्यमंत्री चा श्रमिक कल्याण प्रकल्प योजना। मुख्यमंत्री चा श्रमिक कल्याण प्रकल्प योजना, देखिए इसका मेन लक्ष्य है, जो इम्पोर्टेंट पॉइंट रहेगा हम लोग उसी को डिस्कस करेंगे। राज्य के जो 700 चाय बागान हैं उनके श्रमिकों को सात हज़ार सॉरी सात हज़ार चाय बागान श्रमिकों को सामाजिक सुरक्षा प्रदान करना इसका मुख्य लक्ष्य है। ये त्रिपुरा सरकार की बहुत ही बेस्ट योजना है। इसके अलावा हम देखते हैं तमिलनाडु सरकार की योजनाएं। तमिलनाडु देखिए, तमिलनाडु सरकार की योजना है जिसका नाम है मिनदम मिनदम मंजपई योजना। मिनदम मंजपई योजना है। इसका मुख्य लक्ष्य है प्लास्टिक की थैली को थैलियों को सीमित करके कपड़े के थैली को बढ़ावा देना बहुत ही इम्पोर्टेंट योजना है। तमिलनाडु सरकार की योजना है मिनदम मंजपई योजना। इसके अलावा देखिए तमिलनाडु सरकार के एक और योजना है जिसका नाम है आपके दरवाजे पर शिक्षा योजना। शिक्षा क्षेत्र में बहुत ही ज़्यादा इम्पोर्टेंट है। इसका क्या नाम, इसका क्या मुख्य लक्ष्य है? स्वयंसेवकों के माध्यम से प्रत्येक जिले में एक विशिष्ट स्थान पर स्कूली स्कूली जो भी स्कूली छात्रों को शिक्षा प्रदान करना इसका मुख्य लक्ष्य है। तो स्वयंसेवकों के माध्यम से प्रत्येक जिले में एक विशिष्ट स्थान पर स्कूली छात्रों को शिक्षा प्रदान करना इसका मुख्य लक्ष्य है। इसके अलावा हम देखते हैं अब सिक्किम की प्रमुख योजना, जो सिक्किम की प्रमुख योजना जिसका नाम है अम्मा योजना। अम्मा योजना को देखते हैं, सिक्किम की प्रमुख योजना जो कि बहुत इंपॉर्टेंट है, अम्मा योजना और बहिनी योजना, ये दोनों ही बहुत ही इंपॉर्टेंट है। इसको स्टार मार्क लगा, लगा लीजिए, अम्मा योजना और बहिनी योजना। ये सिक्किम राज्य की योजना है। अम्मा योजना में क्या है, जो गैर कामकाजी माताओं को उनके बैंक खाते में सालाना बीस हज़ार रुपये प्रदान करना अम्मा योजना का मुख्य लक्ष्य है। बहुत इंपॉर्टेंट योजना है अम्मा योजना। इसके अलावा जो बहिनी योजना है, बहिनी योजना जिसे नाम से ही पता चल रहा है बहन से रिलेटेड है, तो कक्षा नौ से ऊपर की जो छात्राओं हैं उनको मुफ्त में सैनिटरी नैपकिन वितरित किया जाएगा। इसका मुख्य लक्ष्य है वितरित करना, इसका मुख्य लक्ष्य है बहिनी योजना और अम्मा योजना, दोनों ही बहुत ही ज़बरदस्त योजना है। ठीक है, इसके अलावा देखते हैं गुजरात सरकार की योजना। गुजरात सरकार की योजना है, दोनों योजना को डिस्कस करेंगे। ग्रो ग्रो ग्रीन योजना, गो ग्रीन योजना है और वतन प्रेमी योजना, ये दोनों ही गुजरात सरकार की योजना, इसको देखते हैं। औद्योगिक कर्मचारियों को गो ग्रीन योजना को देखते हैं। जितने भी औद्योगिक कर्मचारियों को बैटरी चलित दोपहिया वाहनों की खरीद पर छूट प्रदान करना गो ग्रीन योजना का मुख्य लक्ष्य है। और इसके अलावा देखिए वतन प्रेम योजना जो है, इसके तहत विदेशों में कहीं भी रहने वाले गुजराती लोगों राज्य की योजनाओं का लाभ ले सकेंगे वतन प्रेम योजना। जितने भी योजना है तो कहीं भी कहीं भी रह रहे हैं विदेशों में तो उनका जो भी गुजरात सरकार द्वारा चलाई गई जो भी योजनाएँ हैं उसका लाभ ले सकेंगे वतन प्रेम योजना के तहत। क्लियर हुआ? इसके अलावा देखते हैं अरुणाचल प्रदेश का जो योजना है आत्मनिर्भर कृषि बागवानी योजना। ये जो योजना है आत्मनिर्भर कृषि बागवानी योजना, ये अरुणाचल प्रदेश का योजना है। इसमें क्या है, कृषि तथा बागवानी को बढ़ावा देने के लिए कृषि विभागों को साठ साठ करोड़ रुपए प्रदान किए जाएंगे आत्मनिर्भर कृषि बागवानी योजना के तहत। इसके अलावा देखते हैं नेक्स्ट जो है छत्तीसगढ़ सरकार द्वारा चलाई गई कुछ योजनाएं हैं, इसको देखते हैं। ये सब छत्तीसगढ़ चला सरकार द्वारा चलाई गई योजना है जो कि बहुत इंपॉर्टेंट है, इसको देखते हैं। पहला योजना है मुख्यमंत्री मितान योजना। इसके तहत क्या होगा, जो भी इसके तहत राज्य के जो भी नागरिक हैं घर पर बैठे हैं तो सौ सार्वजनिक सेवाओं का लाभ प्राप्त कर सकेंगे मुख्यमंत्री मितान योजना के तहत। देखिए ये जो योजना है कौशल्य कौशल्या मातृत्व योजना बहुत इंपॉर्टेंट है। कौशल्या मातृत्व योजना ये इसमें क्या है, दूसरी कन्या के जन्म के पर महिलाओं को पाँच हज़ार रुपये की वित्तीय सहायता प्रदान करना जाए प्रदान किया जाएगा कौशल्या मातृत्व योजना। जिस जितनी भी महिलाएं रहेंगी अगर उनको दूसरा बच्चा वो भी कन्या है तो उनके जन्म पर महिलाओं को पाँच हज़ार रुपये का वित्तीय सहायता प्रदान किया जाएगा कौशल्या मातृत्व योजना के तहत। ये छत्तीस छत्तीसगढ़ सरकार द्वारा चलाई गई योजना है। इसके अलावा देखिए नेक्स्ट योजना छत्तीसगढ़ सरकार द्वारा चलाई गई जिसका नाम है Shri Dhanvantari generic medical store योजना। Shri Dhanvantari generic medical store योजना, इसमें क्या हो गया, राज्य के कमजोर वर्ग के लोगों के लिए जेनरिक दवाओं के मूल्य पर छूट देना इसका मुख्य लक्ष्य है। इसके अलावा देखिए राजीव गांधी ग्रामीण भूमिहीन मजदूर योजना, राजीव गांधी ग्रामीण भूमिहीन मजदूर न्याय योजना, इसके तहत क्या होगा, ग्रामीण भूमिहीन मजदूरों के लिए इस योजना की शुरुआत की गई है। इसके तहत क्या होगा कि 12 लाख भूमिहीन मजदूरों को छः हज़ार रुपये प्रदान किए जाएंगे राजीव गांधी ग्रामीण भूमिहीन मजदूर योजना के तहत। इसके अलावा नेक्स्ट योजना जो है बाजरा मिशन। बाजरा मिशन में क्या होगा, किसानों को बाजरे की खरीद बिक्री प्रसंस्करण आदि में सहायता प्रदान करना तथा उसे तथा किसानों को उचित मूल्य दिलाना और साथ ही साथ राज्य को बाजरा हब बनाने के लिए राज्य सरकार ने आई I M R Hyderabad के साथ क्या किया है, समझौता किया है। तो ये सब योजना बहुत इंपॉर्टेंट। देखिए कौशल्या मातृत्व योजना बहुत ही अच्छा है, धन्वंतरी जेनरिक मेडिकल योजना जेनरिक दवाओं के मूल्य पर छूट देगा और साथ ही साथ राजीव गांधी ग्रामीण भूमिहीन मजदूर योजना जो है बहुत इंपॉर्टेंट है। बारह लाख भूमिहीन मजदूरों को छः हज़ार रुपये अकाउंट में दिया जाएगा और साथ ही साथ बाजरा मिशन के तहत बाजरा मूल्य पर छूट दिया जाएगा। तो ठीक है, तो ऐसा है सारा ये छत्तीसगढ़ सरकार की देखें योजना। अब नेक्स्ट देखते हैं ओडिशा, ओडिशा द्वारा चलाई गई योजना को देखते हैं जिसका योजना है गोपबंधु संपत्ति स्वास्थ्य बीमा योजना। गोपबंधु संपत्ति का स्वास्थ्य बीमा योजना, इसमें क्या होगा, प्रत्येक पत्रकार को दो लाख रुपए का स्वास्थ्य बीमा कवर प्रदान किया जाएगा। ये जो है उड़ीसा सरकार द्वारा चलाई गई योजना है। ठीक है, इसके अलावा हम देखते हैं हिमाचल प्रदेश की प्रमुख योजना को देख रहे हैं, देखेंगे जो ये दो योजना है हिमाचल प्रदेश की योजना है, इंपॉर्टेंट है। एक का नाम है नारी का नमन योजना, दूसरा है पर्वत धारा योजना। नारी का नमन योजना के तहत क्या होगा कि राज्य के भीतर महिला यात्रियों को बसों के किरायों में 50 परसेंट की छूट दी जाएगी नारी को नमन योजना के तहत। और दूसरा जो योजना है पर्वत धारा योजना, इसमें क्या होगा, भूजल स्तर में वृद्धि के लिए इसके तहत 110 छोटे छोटे तालाब और 100 चेक डैम और 12,000 कंटर ट्रेंच का निर्माण एवं पौधारोपण किया जाएगा पर्वत धारा योजना के तहत। ये हिमाचल प्रदेश की योजना थी। अब इसके अलावा देखते हैं नेक्स्ट जो योजना है, देखेंगे उत्तराखंड सरकार द्वारा चलाई गई योजनाओं को देखते हैं। पहला है हिम प्रहरी योजना, बहुत इंपॉर्टेंट है हिम प्रहरी योजना। इसमें क्या होगा, राज्य से लोगों का पयान पलायन रोकने के लिए, जो राज्य से उत्तराखंड से बहुत सारा पलायन सुनने को मिला है, तो राज्यों से राज्य से लोगों का पलायन रोकने के लिए युवाओं तथा पूर्व सैनिकों को राज्य की सीमा से लगे क्षेत्रों में बसाने की प्राथमिकता दी जाएगी हिम प्रहरी योजना के तहत। दूसरा है दुग्ध मूल्य प्रोत्साहन योजना, ये भी उत्तराखंड सरकार की योजना है, दूध मूल्य प्रोत्साहन योजना। इसमें क्या होगा, राज्य में दूध उत्पादन को बढ़ावा देने के साथ ही साथ 500 दूध बिक्री केंद्र खोलना इसका मुख्य लक्ष्य है। नेक्स्ट है घसियारी योजना, घसियारी कल्याण योजना, ये भी उत्तराखंड सरकार द्वारा चलाई गई योजना है। इसमें क्या होगा, राज्य की पहाड़ी क्षेत्रों की ग्रामीण महिलाओं का बोझ कम करने के लिए पशुओं के लिए घर तक चारा उपलब्ध कराना। तो देखिए राज्य की जो पहाड़ी क्षेत्र की ग्रामीण महिलाएं हैं उनके बोझ को कम करने के लिए पशुओं के लिए घर तक चारा उपलब्ध कराना घसियारी कल्याण योजना का मुख्य लक्ष्य है। इसके अलावा देखते हैं वात्सल्य योजना, ये भी इम्पोर्टेंट है, ये भी उत्तराखंड सरकार द्वारा चलाई गई योजना है। इसमें क्या होगा, इसके तहत कोविड नाइन्टीन के कारण जो अपने माता पिता को खो चुके बच्चे हैं, इक्कीस वर्ष तक की आयु तक उन्हें पोषण, शिक्षा हेतु उन्हें तीन हज़ार रुपये प्रति माह उनके आर्थिक सहायता प्रदान की जाएगी वात्सल्य योजना के तहत। बहुत इंपॉर्टेंट है। अब देखते हैं नेक्स्ट सरकार जो है तेलंगाना सरकार की योजना देखते हैं। तेलंगाना सरकार की योजना क्या है, आ, नेथना नेतना बीमा जिसे बोलते हैं बुनकर बीमा योजना। इसमें क्या होगा, हथकरघा तथा बुनकरों के लिए पाँच लाख रुपए तक की बीमा कवरेज प्रदान करना आ, नेतना बीमा या बुनकर परियोजना योजना का मुख्य लक्ष्य है। बुनकरों के लिए पाँच लाख रुपए तक का बीमा कवरेज प्रदान करना इसका मुख्य लक्ष्य है। नेक्स्ट है आकाश से दवा परियोजना, मेडिसिन फ्रॉम द स्काई, ये भी तेलंगाना सरकार की योजना है। इसमें क्या होगा, प्राथमिक स्वास्थ्य केंद्रों पर ड्रोन के माध्यम से दवा उपलब्ध कराने हेतु इस परियोजना की शुरुआत की गई है, ड्रोन के माध्यम से। नेक्स्ट देखते हैं, नेक्स्ट जो योजना है महाराष्ट्र सरकार की योजना देखेंगे हम लोग। महाराष्ट्र सरकार की योजना जो है जीवला योजना और मिशन कवच कुंडल और मिशन वात्सल्य, तीनों योजना जो है महाराष्ट्र सरकार की योजना, इसको देखते हैं। इसमें क्या जेल में जब बंद कैदियों हैं उनको तीन साल से अधिक सजा काट रहे हैं उन्हें पचास हज़ार रुपये तक का पर्सनल लोन दिया जाएगा जेल में। इसका नाम है जीवला योजना। और मिशन कुंजल कवच कुंडल, इसका, इसके तहत क्या होगा, पंद्रह लाख लोगों को टीकाकरण करने का लक्ष्य रखा गया है। और मिशन वात्सल्य, इसमें क्या होगा, कोविड नाइन्टीन के कारण जो अपने पति को खोने वाली महिलाओं के लिए इस मिशन की शुरुआत किया गया है। इसके तहत ग्रामीण क्षेत्रों के गरीब महिलाओं को अठारह लाभ तथा सेवाएं प्रदान की जाएगी मिशन वात्सल्य के तहत। नेक्स्ट है गुरुजी स्टूडेंट क्रेडिट कार्ड योजना, ये जो है झारखंड सरकार की योजना है। इसके अलावा सहाय योजना भी झारखंड सरकार की योजना है, इसको देखते हैं। गुरुजी स्टूडेंट क्रेडिट कार्ड योजना, इसके तहत क्या होगा, शिक्षा के प्रति उत्साहित जो युवाओं को आर्थिक मदद पहुंचाने के लिए कम ब्याज पर 10 लाख रुपए तक का लोन दिया जाएगा। और सहाय योजना में क्या होगा, राज्य के नक्सली प्रभावित इलाकों में युवा खेल प्रतिभाओं को प्रोत्साहित करना सहाय योजना का मुख्य लक्ष्य है। इसके अलावा आप देखते हैं नेक्स्ट जो योजना है मध्य प्रदेश की योजना देखते हैं, लाडली लक्ष्मी योजना। लाडली लक्ष्मी योजना इसको देखते हैं, लाडली लक्ष्मी योजना 2.0। इसमें क्या होगा कि बारहवीं कक्षा की परीक्षा पास कर जो कॉलेज में एडमिशन, कॉलेज में एडमिशन लेने वाली जो बच्चियों हैं उनको पच्चीस हज़ार रुपये की रकम दो किस्त में दी जाएगी। जबकि मेडिकल या आईआईएम या आईआईटी या इस तरह के किसी संस्थान में एडमिशन लेते हैं तो उसमें पूरी फीस जो है राज्य सरकार भरेगी। लाडली लक्ष्मी मिशन, लाडली लक्ष्मी योजना 2.0 के तहत बहुत इंपॉर्टेंट योजना है कि बारह पास कर रही जो बच्चियां हैं वो अगर वो कहीं पे एडमिशन लेती हैं तो उन्हें पच्चीस हज़ार रुपये दिया जाएगा। और अगर मेडिकल या आईआईएम या आईआईटी में एडमिशन लेती हैं तो पूरा फीस जो है राज्य सरकार वहन करेगी। ये बहुत इंपॉर्टेंट योजना है। एक, इसके अलावा देखते हैं मुख्यमंत्री उद्योग क्रांति योजना, ये भी मध्य प्रदेश सरकार की योजना है। इसमें क्या है, युवाओं को स्वरोजगार के लिए एक लाख से लेकर पचास लाख रुपए तक का ऋण और तीन परसेंट का ब्याज सब्सिडी के साथ दिया जाएगा।
इसके अलावा देखते हैं सिकल सेल मिशन, ये भी मध्य प्रदेश सरकार की योजना है। इसमें क्या होगा, एनीमिया, थैलेसीमिया आदि बीमारियों से जो पीड़ित व्यक्ति हैं उनके जांच और प्रबंधन करना सिकल सेल मिशन योजना का मुख्य लक्ष्य है। इसके अलावा देखते हैं मुख्यमंत्री राशन आपके द्वार योजना। मुख्यमंत्री राशन आपके द्वार योजना ये भी मध्य प्रदेश सरकार की योजना है। इसमें क्या होगा, जिन ग्रामीण क्षेत्रों में उचित मूल्य की दुकान नहीं है, मतलब डिस्ट्रीब्यूशन नहीं है वहाँ पे, तो वहाँ पे क्या होगा, वहाँ लोगों के घरों तक राशन पहुँचाया जाएगा, ठीक है। इसके अलावा देखिए देवारण्य योजना जो है ये भी मध्य प्रदेश सरकार की योजना है, देवारण्य योजना। इसमें देखते हैं इसका मुख्य लक्ष्य है आयुर्वेदिक दवाओं के उत्पादन हेतु औषधि पौधों की खेती करना तथा आदिवासी क्षेत्रों में रोजगार के अवसर उपलब्ध कराना देवरा देवारण्य योजना का मुख्य लक्ष्य है। अंकुर योजना ये भी मध्य प्रदेश सरकार की योजना है। इसमें क्या होगा, नागरिकों को पौधा लगाने के लिए प्रोत्साहित करना, जिसके लिए प्राणवायु पुरस्कार प्रदान किया जाएगा अंकुर योजना के तहत। लॉन्च पैड योजना ये भी मध्य प्रदेश सरकार की योजना है। इसमें क्या होगा, 18 वर्ष जो आयु पूरा कर चुके पूरा कर चुके युवा हैं उनको आत्मनिर्भर बनाने के लिए एक मंच प्रदान करना इसका लक्ष्य है। अब देखते हैं आंध्र प्रदेश का प्रमुख योजना, ठीक है। पहला वाई एस आर यंत्र सेवा ये योजना, वाई एस आर यंत्र सेवा योजना। इसमें क्या है, किसानों को कम लागत पर कृषि में उपयोग की जो उपयोग की जाने वाली मशीनरी है उसको उपलब्ध कराना, कम लागत पर उपलब्ध कराना वाई एस आर यंत्र सेवा योजना के तहत ये जो है आंध्र प्रदेश सरकार की योजना है। नेक्स्ट नेक्स्ट है साल्ट कार्यक्रम। साल्ट का पूर्ण नाम है सपोर्टिंग आंध्राज लर्निंग ट्रांसफॉर्मेशन। इसके तहत क्या होगा, जो फाउंडेशन स्कूलों को मजबूत करना तथा शिक्षकों को प्रशिक्षण और कौशल विकास प्रदान करना साल्ट कार्यक्रम का प्रमुख लक्ष्य है। ये योजना जो है आंध्र प्रदेश सरकार की है। इसके अलावा देखते हैं राजस्थान सरकार की योजना। राजस्थान सरकार की योजना देखते हैं, लगभग पाँच छः योजनाएं इसको देखेंगे। पहला है उड़ान योजना। उड़ान योजना के तहत क्या होगा, जो 10 से लेकर 45 वर्ष की बालिकाएं और महिलाओं को मुफ्त में सैनिटरी नैपकिन वितरित किया जाएगा उड़ान योजना के तहत। और बैक टू वर्क योजना, इसके तहत क्या होगा, तीन वर्ष के भीतर जो पंद्रह हज़ार महिलाओं को निजी क्षेत्र में रोजगार उपलब्ध कराना बैक टू वर्क योजना का मुख्य लक्ष्य है। देखिए चिरंजीवी योजना जो है बहुत इंपॉर्टेंट है, इसको आप स्टार मार्क लगा लीजिए। चिरंजीवी स्वास्थ्य बीमा योजना, इसके तहत प्रत्येक परिवार को पाँच लाख रुपए का वार्षिक बीमा मिलेगा, वार्षिक बीमा मिलेगा। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट है श्री चिरंजीवी स्वास्थ्य बीमा योजना, जो केंद्र सरकार की आयुष्मान योजना है, उसमें क्या है, बहुत सारा बाउंडेशन है, कुछ ही लोगों के लिए सीमित है, लेकिन चिरंजीवी स्वास्थ्य बीमा योजना है, इसके तहत प्रत्येक परिवारों को पाँच लाख रुपए का वार्षिक बीमा मिलेगा। ठीक है, तो आई होप आपको क्लियर हो गया होगा। इसमें और देखते हैं नेक्स्ट योजना, इंदिरा गांधी शहरी क्रेडिट कार्ड योजना। जो चिरंजीवी ये सब योजना देख रहे हैं राजस्थान सरकार द्वारा चलाई गई योजनाओं को देख रहे हैं। नेक्स्ट है इंदिरा इंदिरा गांधी शहरी क्रेडिट कार्ड योजना। इसमें क्या है, राजस्थान सरकार ने छोटे व्यापारियों को ऋण मुहैया कराने के लिए इस योजना की शुरुआत किया गया। जो भी छोटे व्यापारी उनको ऋण दिया जाएगा और इसके तहत बेरोजगार युवाओं को पचास हज़ार रुपये का ब्याज मुक्त ब्याज मुक्त ऋण दिया जाएगा। अगर कोई भी बेरोजगार युवक है वो चाहता है ऋण लेना, लोन लेना चाहता है तो पचास हज़ार रुपये तक का उसको विदाउट इंटरेस्ट उसको लोन दिया जाएगा राजस्थान सरकार के इंदिरा गांधी शहरी क्रेडिट कार्ड योजना के तहत। नेक्स्ट है मुख्यमंत्री अनुप्रीति मुख्यमंत्री अनुप्रति कोचिंग योजना। इसके तहत क्या होगा, जो भी आर्थिक रूप से कमज़ोर विद्यार्थी हैं, जो चाहे ओबीसी के हो, चाहे एससी के हो, चाहे एसटी के हो, विद्यार्थियों को उनकी शिक्षा के लिए प्रोत्साहित प्रोत्साहन राशि दिया जाएगा मुख्यमंत्री अनुप्रति कोचिंग योजना के तहत। इसके अलावा देखते हैं मुख्यमंत्री किसान मित्र योजना। इसके तहत क्या होगा, किसानों के बिजली बिल में अनुदान के रूप में दस हज़ार रुपये, एक हज़ार रुपये दिया जाएगा किसान के बिजली बिल में। और घर घर औषधि योजना, इसके तहत क्या होगा, रा, राज्य के सभी परिवारों को चार औषधि जड़ी बूटी जिसमें तुलसी, अश्वगंधा, गिलोय और कालमेघ के पौधे उपलब्ध कराया जाएगा। मेरे हिसाब से देखिए कुछ योजना है जो कि राजस्थान सरकार द्वारा चलाई गई, बहुत इंपॉर्टेंट है। उड़ान योजना, बैक टू वर्क योजना, चिरंजीवी योजना बहुत इंपॉर्टेंट है, इसको स्टार मार्क लगा लीजिए। इंदिरा गांधी शहरी क्रेडिट कार्ड योजना और सब योजना जो है देखिए मुख्यमंत्री अनुप्रति कोचिंग योजना और किसान मित्र योजना, ये जो भी योजनाएँ हैं राजस्थान सरकार द्वारा चलाई गई हैं, ये सब इम्पोर्टेंट योजना है, इसको आप स्टार मार्क लगा लीजिए। इसके अलावा देखते हैं नेक्स्ट जो है असम सरकार द्वारा चलाई गई योजना है, जिसमें से देखते हैं पहला है रीहब प्रोजेक्ट। रीहब प्रोजेक्ट जो है मानव बस्तियों में हाथियों के प्रवेश को रोकने के लिए उनके मार्गों में मधुमक्खियों की बाड़ लगाना, बाड़ लगाना रीहब प्रोजेक्ट के तहत इस योजना को चलाया गया। नेक्स्ट है प्रोजेक्ट सद्भावना। प्रोजेक्ट सद्भावना जो है ये भी योजना जो है असम सरकार द्वारा चलाई गई है। इसमें क्या होगा, राज्य सरकार में सुधार, राज्य शासन में सुधार करने हेतु जो लंबित फाइलों को तेजी से निपटान करना प्रोजेक्ट सद्भावना का मुख्य लक्ष्य है।
अब देखते हैं हरियाणा सरकार द्वारा चलाई गई कुछ योजनाओं को देखते हैं। ई अधिगम योजना, इसमें क्या होगा, राज्य के तीन लाख छात्रों को ऑनलाइन शिक्षा के लिए टैबलेट वितरित किया जाएगा ई अधिगम योजना के तहत। चारा बिजाई योजना, इसमें देखिए इंपॉर्टेंट है चारा बिजाई योजना, इसमें पशुपालकों को 10 एकड़ भूमि तक चारा उगाने पर 10 एकड़ भूमि तक चारा उगाने पर दस हज़ार रुपये प्रति एकड़ की दर से आर्थिक सहायता प्रदान की जाएगी। ठीक है, नेक्स्ट है खेल नर्सरी योजना। खेल नर्सरी योजना, इसमें क्या है, निजी तथा सरकारी शिक्षण संस्थान है एवं खेल संस्थानों में खेल नर्सरी स्थापित की जाएगी। नेक्स्ट है मातृशक्ति उद्यमिता योजना। मातृशक्ति उद्यमिता योजना, इसमें क्या होगा, जिन महिलाओं की पारिवारिक वार्षिक आय पाँच लाख रुपए से कम है उन्हें तीन लाख रुपए तक का ऋण दिया जाएगा और सात परसेंट की ब्याज दर पर उपलब्ध करवाया जाएगा। नेक्स्ट है प्राणवायु देवता पेंशन स्कीम। इसमें क्या है, हरियाणा सरकार ने पचहत्तर वर्ष से अधिक उम्र वाले पेड़ों के संरक्षण के लिए प्रति वर्ष पच्चीस सौ रुपये देने का निर्णय लिया है। इसके अलावा देखिए एक ब्लॉक एक उत्पाद योजना, इसमें क्या होगा, ग्रामीण स्तर पर जो छोटे उद्योगों हैं उनको प्रोत्साहित करना और हर ब्लॉक को ब्लॉक को औद्योगिक दृष्टि से जोड़ना एक ब्लॉक एक उत्पाद योजना का मुख्य लक्ष्य है। तो ये सब योजना देखें हरियाणा सरकार द्वारा चलाई गई योजना को। अब देखते हैं पंजाब सरकार द्वारा चलाई गई योजनाओं को देखते हैं। देखिए लोक मिलनी योजना, इसमें क्या है, जनसंपर्क बढ़ावा बढ़ाना तथा राज्यों के लोगों को शिकायतों के निवारण के लिए मंच प्रदान करना, जिसका नाम है लोक मिलनी योजना। नेक्स्ट मेरा घर मेरा नाम योजना, इसमें क्या होगा, गांव के शहरी क्षेत्रों में आवासीय संपत्तियों का सर्वेक्षण कर सत्यापन के बाद लोगों को मालिकाना अधिकार प्रदान करना मेरा घर मेरा नाम योजना के तहत। नेक्स्ट है मेरा काम मेरा मान योजना, इसमें क्या होगा, राज्य के बेरोजगार युवाओं को प्रशिक्षण प्रदान कर उन्हें रोजगार मुहैया कराना मेरा काम मेरा मान योजना का मुख्य लक्ष्य है। और नेक्स्ट है हर घर पानी हर घर सफाई मिशन, इसमें क्या है, वर्ष 2022 तक सभी ग्रामीण घरों में 100 परसेंट पाइप से जल को आपूर्ति करना पंजाब सरकार का मुख्य लक्ष्य है, इसमें इस योजना का मुख्य लक्ष्य है। नेक्स्ट देखते हैं उत्तर प्रदेश सरकार की योजनाओं, क्योंकि उत्तर प्रदेश सरकार की जो योजनाएं हैं क्वेश्चन आने की संभावना है उत्तर प्रदेश के जो भी पेपर होने वाला है उसमें। पहला है फ्री स्मार्ट योजना। फ्री स्मार्ट योजना इसमें क्या है, राज्य के जो स्नातक और उसके ऊपर के छात्रों को मुफ्त में स्मार्टफोन और टैबलेट वितरित किए जाएंगे स्मार्टफोन फ्री स्मार्टफोन योजना के तहत। इसके अलावा देखते हैं मुख्यमंत्री अभ्युदय योजना, इसमें क्या है, जिला स्तर पर जो आईआईटी, जेईई और नीट जैसी परीक्षाओं के लिए निःशुल्क कोचिंग प्रदान करना मुख्यमंत्री अभ्युदय योजना का मुख्य लक्ष्य है। इसके अलावा देखते हैं थैला बैंक योजना, इसमें क्या होगा, लखनऊ नगर निगम द्वारा शहर को प्लास्टिक मुक्त बनाने के लिए शुरू किया गया है। इसके तहत क्या होगा, नगर निगम द्वारा बाजरा व मंडियों में कपड़ों थैलियों की बिक्री की जाएगी थैला बैंक योजना के तहत।
अब देखते हैं पश्चिम बंगाल की सरकार की योजनाएँ। पश्चिम बंगाल सरकार की योजना देखते हैं। परम शिक्षालय, परम शिक्षालय इसके तहत क्या होगा, प्राइमरी, प्राइमरी स्कूल जो प्राइमरी छात्रों को खुले में पढ़ाया जाएगा परम शिक्षालय के तहत, ठीक है। और दुआरे राशन योजना, दुआरे राशन योजना जो है पीडीएस के तहत लोगों को उनके घर तक खाद्यान्न उपलब्ध कराना है। माँ की रसोई योजना, इसमें क्या राज्य के सभी गरीब लोगों को पाँच रुपये में भोजन उपलब्ध कराना, ये भी योजना है। ये कहाँ पे, पश्चिम बंगाल सरकार की योजना है। नेक्स्ट देखते हैं दिल्ली सरकार की योजनाएँ। दिल्ली सरकार की योजनाएँ कौन सी हैं उसको देखते हैं, जो भी इंपॉर्टेंट योजना रहेगी उसको देखेंगे। पहला है मिशन कुशल कर्मी। इसमें क्या होगा, एक साल से लगभग दो लाख श्रमिकों को प्रशिक्षण प्रदान करना तथा उनके कौशल का विकास करना तथा उनकी क्षमता में वृद्धि करना मिशन कुशल कर्मी का मुख्य लक्ष्य है। नेक्स्ट है मुख्यमंत्री मुफ्त सीवर कनेक्शन योजना। इसमें क्या होगा, पच्चीस हज़ार घरों में फ्री सीवर कनेक्शन प्रदान करने के लिए योजना को बनाया गया है। नेक्स्ट है मुख्यमंत्री तीर्थ यात्रा योजना। इसमें क्या वरिष्ठ नागरिकों को नागरिकों को मुफ्त में तीर्थ यात्रा कराना। इसके तहत पाकिस्तान में करतारपुर साहिब तथा तमिलनाडु में बेलकन्नी चर्च को जोड़ा जाएगा। नेक्स्ट है देखिए श्रमिक मित्र योजना। इसमें क्या है, इसके तहत चयनित जो भी 800 श्रमिक मित्र निर्माण श्रमिकों के घर जाकर उन्हें सरकारी योजनाओं से अवगत कराएंगे श्रमिक मित्र योजना के तहत। नेक्स्ट है देश के मेंटर कार्यक्रम। इसके तहत क्या होगा कि दिल्ली के जो सरकारी स्कूल के छात्रों हैं उनको सफल नागरिकों द्वारा, जो भी सफल नागरिक हो गए जैसे सोनू सूद हो गए अभी मेंटर बने थे, और उनके द्वारा जैसे सफल नागरिकों द्वारा संबंधित क्षेत्र में उन्हें मार्गदर्शन करना देश के मेंटर कार्यक्रम का मुख्य लक्ष्य है। नेक्स्ट जहां वोट वहां वैक्सीनेशन योजना। इसमें क्या होगा, 45 वर्ष से अधिक उम्रों के व्यक्तियों को उनके नज़दीकी बूथ जहां पे उन्होंने वोट दिया है वहां पे वैक्सीनेशन की सुविधा दी जाएगी। तो ये है दिल्ली सरकार की प्रमुख योजना है। कुशल कर्मी योजना, मुख्यमंत्री मुफ्त सीवर सीवर कनेक्शन योजना, मुख्यमंत्री तीर्थ यात्रा योजना, श्रमिक मित्र योजना, देश के मेंटर कार्यक्रम योजना और जहां वोट वहां वैक्सीनेशन योजना, ये सब दिल्ली सरकार की योजनाएं हैं। अब देखते हैं कर्नाटक सरकार की योजनाएं। कर्नाटक सरकार की योजनाएं देखते हैं। पहला योजना है जन स्पंदन योजना। इसमें क्या होगा, नागरिकों की शिकायतों को दूर करने के लिए एक लोक शिकायत निवारण प्रणाली विकसित की जाएगी इसमें। और जन सेवक योजना में क्या है, नागरिकों को उनके घर तक अंठावन सरकारी सेवाएं प्रदान करना। और इसके अलावा इलेक्ट्रिक बाइक टैक्सी योजना, इसके तहत होगा कि यात्रियों को बस तथा रेलवे स्टेशन आदि तक पहुंच को आसान बनाना तथा उनके समय को बचत करना इलेक्ट्रिक बाइक टैक्सी योजना का मुख्य लक्ष्य है। इसके अलावा देखते हैं अरुंधति और मैत्रेयी योजना जो है, गरीब ब्राह्मण परिवारों की दुल्हन को वित्तीय सहायता प्रदान करना अरुंधति और मैत्रेयी योजना को मुख्य लक्ष्य है। अब नेक्स्ट योजना देखते हैं लद्दाख। लद्दाख की योजना देखते हैं। लद्दाख की योजना कुनस्योम योजना जो है विकलांग व्यक्तियों को 90 परसेंट की सब्सिडी पर सहायक उपकरण व तकनीकी उपलब्ध कराना कुनस्योम योजना का मुख्य लक्ष्य है। यन टैब योजना, इसमें क्या है, लद्दाख के उपराज्यपाल जो आर के माथुर द्वारा इस योजना की शुरुआत किया गया। इसमें क्या है, कक्षा छः से लेकर बारह तक के छात्रों को बारह हजार तीन सौ छात्रों को टैबलेट वितरित किया जाएगा यन टैब योजना के तहत। नेक्स्ट देखते हैं जम्मू कश्मीर की प्रमुख योजनाएं। आवाम की बात, इसमें क्या होगा, उपराज्यपाल मनोज सिन्हा द्वारा शुरू किया गया है। इसमें एक रेडियो कार्यक्रम है। नेक्स्ट है हौसला इंस्पायर हर ग्रोथ, इसमें महिला उद्यमिता को उद्यमिता को बढ़ावा देने के उद्देश्य से हौसला इंस्पायरिंग हर ग्रोथ नामक कार्यक्रम लॉन्च किया गया। नेक्स्ट है एक ग्राम पंचायत एक डीजी पे सखी, इसमें इसका मुख्य लक्ष्य है स्व स्वयं सहायता समूह के भीतर वित्तीय समावेशन को बढ़ावा और पारदर्शिता लाना। सुपर 75 छात्रवृत्ति योजना है, बहुत इंपॉर्टेंट योजना है। इसके तहत महिलाओं को शिक्षा का प्रोत्साहन देना और 18 से 35 वर्ष की जो आयु की लड़कियां रहेंगी उनको व्यवसाय करने के लिए 5 लाख की वित्तीय सहायता दिया जाएगा सुपर 75 छात्रवृत्ति योजना के तहत। जो लास्ट योजना देख रहे हैं केरल सरकार द्वारा चलाई गई योजनाओं को लास्ट योजना को देखेंगे। देखिए स्ट्रीट योजना, इसमें क्या होगा, पर्यटकों को राज्य में पर्यटन स्थलों को विविधता के बारे में जानकारी देना। और कृषि करण योजना, इसमें इसके तहत होगा कि इससे जुड़ने वाले किसानों की ज़मीन पर एक छोटा पॉली हाउस या प्लास्टिक का घर बनाया जाएगा जो ग्रीन हाउस की तरह होगा। हर घर में विभिन्न सब सब्जियों की खेती तथा मछली पालन किया जाएगा। नेक्स्ट है नॉलेज इकोनॉमी मिशन, इसके तहत होगा शिक्षित युवाओं के लिए रोजगार के अवसर को बढ़ावा देना। स्मार्ट किचन योजना, इसके तहत होगा कि महिलाओं को घरेलू श्रम के काम के बोझ को कम करने के लिए रसोई घर के नवीकरण नवीनीकरण हेतु ऋण उपलब्ध कराने के लिए स्मार्ट किचन योजना है, ठीक है। वन स्कूल वन आईएएस योजना, इसमें क्या है, जो भी सेवानिवृत्ति आईएएस रहेंगे, आईएएस आई आईएएस आईपीएस द्वारा एक संस्थान चलाया जाएगा जिसमें आर्थिक रूप से जो गरीब बच्चे रहेंगे उनको निःशुल्क शिक्षा दिया जाएगा, निःशुल्क प्रशिक्षण दिया जाएगा, ठीक है। तो ये तो रहा राज्य सरकार की योजनाएं। अब देखते हैं 2021-22 में शुरू किए गए विभिन्न अभियान के विषय में देखते हैं, एक ग्लांस में देख लेते हैं।
देखिए, हर घर हर दस्तक, हर घर दस्तक 2.0 अभियान जो है एक केंद्र सरकार की योजना है। इसमें क्या होगा, एक से लेकर 31 जुलाई तक पूर्ण कोविड नाइन्टीन टीकाकरण सुनिश्चित कराना था। आंचल अभियान ये राज्य सरकार की योजना है। इसमें गर्भवती महिलाओं की स्वास्थ्य की देखभाल के लिए सही दवा और पौष्टिक आहार लेने की सलाह देना है। आज़ादी से अंत्योदय तक अभियान जो है ये है, इसकी शुरुआत गिरिराज सिंह द्वारा की गई है और इसके, इसमें कहा इसके तहत 75 जिलों में 17 योजनाओं को पूरा करने के लिए 90 दिनों का लक्ष्य रखा गया है। स्कूल चलो अभियान उत्तर प्रदेश सरकार की योजना है। इसमें जो कम साक्षरता वाला जिला है उसमें प्राथमिक स्कूलों में 100% नामांकन की सुनिश्चित करना है। पढ़े भारत अभियान, इसमें क्या ये भी शिक्षा मंत्रालय की योजना है। इसमें क्या कक्षा आठ तक के जो छात्रों हैं उनको स्थानीय मातृभाषा में पाठ्य पुस्तक उपलब्ध कराना तथा उनके सीखने के स्तर में सुधार लाना। नेक्स्ट देखते हैं भाषा सर्टिफिकेट विथ सेल्फी अभियान। भाषा सर्टिफिकेट सेल्फी अभियान शिक्षा मंत्रालय द्वारा चलाया गया अभियान है। इसमें, इसके तहत भाषा संगम मोबाइल ऐप को बढ़ावा दिया जाएगा, जो लोगों को 22 भारतीय भाषाओं में दैनिक उपयोग के 100 से अधिक वाक्य सीखने को प्रेरित करेगा। नेक्स्ट, बहाना छोड़ो टैक्स बचाओ अभियान एसबीआई जनरल इंश्योरेंस द्वारा लॉन्च किया गया है। इसमें क्या होगा, स्वास्थ्य बीमा कराने तथा टैक्स बचाने संबंधित जागरूकता को बढ़ावा देना। नेक्स्ट है जागरूकता वोटर अभियान, ये ट्विटर द्वारा चालू किया गया है। इसमें क्या नागरिकों को वोट डालने से पहले चुनाव संबंधी सभी जानकारी उपलब्ध कराना इसका मुख्य लक्ष्य है। नेक्स्ट है कन्या शिक्षा प्रवेश उत्सव मिशन, इसको चालू किया गया है, शुरुआत किया गया है महिला और बाल विकास मंत्रालय, शिक्षा मंत्रालय तथा यूनिसेफ द्वारा शुरुआत शुरुआत किया गया है। इसमें क्या होगा, 11 तथा 14 वर्ष की जो स्कूल लड़कियां हैं उनको स्कूल में नामांकन के लिए उनको बढ़ावा देना और इसे बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ योजना के तहत लागू किया जाएगा। नेक्स्ट है समाज सुधार अभियान। समाज सुधार अभियान जो है ये बिहार सरकार द्वारा लॉन्च किया गया है। इसमें नशा मुक्ति के साथ साथ बाल विवाह तथा दहेज प्रथा को समाप्त करना। मुंह बंद रखो अभियान एचडीएफसी बैंक द्वारा चालू किया गया है। इसमें साइबर धोखाधड़ी को रोकने के तरीके के बारे में जागरूकता बढ़ाएगा। इसके अलावा देखिए टेली ऑन व्हील कैंपेन एक कानून और न्याय मंत्रालय है द्वारा चालू किया गया है। इसमें लोगों को उनके अधिकारों का सही दावा करना, उन्हें सशक्त बनाना इसका लक्ष्य है। पुनीत सागर अभियान एनसीसी और एनएचएआई द्वारा चालू किया गया। इसमें समुद्र में जो प्लास्टिक कचरों को निपटाना के लिए निपटान के लिए इसका लॉन्च किया गया है। नेक्स्ट है six S campaign Punjab National Bank ने इसको लॉन्च किया है। इसमें क्या होगा, सस्ते दरों पर वित्तीय सहायता सेवाओं के विकास के लिए इस अभियान की शुरुआत किया गया है। नेक्स्ट है प्रशासन गांव के संग अभियान, ये भी राज सरकार, राज राजस्थान सरकार द्वारा लॉन्च किया गया है।
इसमें यह जो है दूर दराज के जो गांव हैं उनको ल, उन, उन लोगों को सरकारी सेवाओं तक स्थानीय पहुंच सुनिश्चित करेगा। आयुष आपके द्वार अभियान, इसमें क्या होगा कि आयुष मंत्रालय द्वारा चालू किया गया। इसमें पचहत्तर लाख घरों में औषधि पौधों का वितरण किया जाएगा। नेक्स्ट मैं भी डिजिटल 3.0 अभियान, ये आवासीय एवं शहरी मामले मंत्रालय और इलेक्ट्रॉनिक्स एवं सूचना प्रौद्योगिकी मंत्रालय द्वारा चालू किया गया है। इसमें पीएम स्वनिधि योजना के तहत स्ट्रीट वेंडर को डिजिटल भुगतान हेतु मंच उपलब्ध कराना। शून्य अभियान, इसमें क्या होगा, नीति आयोग और रॉकी माउंटेन इंस्टीट्यूट द्वारा चालू किया गया है। इसका उद्देश्य है कि शून्य प्रदूषण वितरण वाहनों को बढ़ावा देना तथा शहरी क्षेत्रों में डिलीवरी के लिए इलेक्ट्रिक वाहनों के उपयोग को बल देना। एक पहल अभियान जो है कानून और न्याय मंत्रालय द्वारा चालू किया गया है। इसका मुख्य लक्ष्य है कि कानूनी जान, जानकारी के लिए संचार एवं सूचना प्रौद्योगिकी का उपयोग कर उन्हें बड़े पैमाने पर पंजीकरण का प्रोत्साहन देना। सुजलम अभियान, इसमें क्या होगा कि जल शक्ति मंत्रालय द्वारा चालू किया गया है और अपशिष्ट जल प्रबंधन करना तथा खुले में शौच मुक्त गांवों का निर्माण करना। कैच the rain अभियान, इसको हम लोग डिस्कस किए थे, जल शक्ति मंत्रालय द्वारा चालू किया गया है। इसका उद्देश्य है कि वर्षा जल संरक्षण को बढ़ावा देना। नेक्स्ट है गो इलेक्ट्रिक अभियान, इसमें केंद्रीय सड़क परिवहन और राजमार्ग मंत्रालय द्वारा चालू किया गया है। इसमें इलेक्ट्रिक वाहन चार्जिंग इंफ्रास्ट्रक्चर के लाभ के विषय में जागरूकता फैलाएगा। समर अभियान झारखंड सरकार द्वारा चालू किया गया है। एक हज़ार दिनों में राज्य को कुपोषण से मुक्त करना इसका लक्ष्य है। एक जिला एक शिल्प योजना जो है मध्य प्रदेश सरकार द्वारा चालू किया गया। इसका मुख्य लक्ष्य है एक जिले की स्थानीय पारंपरिक कलाओं को प्रोत्साहित करना। पंख योजना मध्य प्रदेश सरकार द्वारा चालू किया गया। इसमें बालिका दिवस के अवसर पर इस अभियान की शुरुआत की गई। इसके तहत बालिकाओं के सशक्तिकरण और विकास पर बल दिया जाएगा। पानी माह योजना जो है लद्दाख द्वारा चालू किया गया है और ग्रामीण क्षेत्रों में स्वच्छ जल के महत्व के बारे में जागरूकता लाना इसका मुख्य उद्देश्य है। लास्ट जो है अभियान है वृक्षारोपण अभियान 2021 कोयला मंत्रालय द्वारा चालू किया गया है। इसमें कोयला क्षेत्रों तथा आसपास आसपास के 300 से अधिक वृक्षारोपण स्थलों को जोड़ना इसका मुख्य लक्ष्य है। तो ये रहा राज्य सरकार की योजनाएं और विभिन्न अभियानों को हम लोग देखे हैं। नेक्स्ट में और भी हम अच्छे वे से दूसरे टॉपिक डिस्कस करेंगे। अभी के लिए बस इतना रखते हैं। Thank you so much.